वन टू थ्री स्टार्ट
हमने इस तरह की इतना बड़ा हल्क बनाया है। आपको पता ही नहीं होगा हमारा चैनल। हमने कैसा हल्क बनाया है।
किसे हल्क बनाया है? ओ my God मम्मा ने ना शिवी को आटा दिया। मम्मा चपाती बनाई थी और शिवी ने देखो यहाँ पे हल्क बना दिया। <laughs> बट बहुत अच्छा बनाया हल्क को। देखो शिवी का हल्क किसे बनाया शिवी ने हल्क को।
Hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Himalayan mom. तो कैसे आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। हम सब भी ठीक हैं। और आज जो मैं वीडियो आपके लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ना, वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है जैसे सबसे पहले तो मुझे ये बताओ आपके घर में मक्खन कैसे निकालते हैं, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जो मेरा मिल्क आता है उसको मैं बॉईल करके चार पाँच मिनट बॉईल करके उससे जो मिलाई निकलती है, उससे जो फ़ैट निकलता है उसको मैं स्टोर कर देती हूँ। और स्टोर करने के बाद वन वीक जब मिलाई मेरी इकट्ठी हो जाती है एक डब्बे में, तो उसके बाद मैं उसकी उसका घी बनाती हूँ। जो उसका प्रोसेस है मैं कैसे बनाती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। हम अपने घर पे जो घी बनाते हैं वो आप लोगों को पता है कितना प्योर हो सकता है, वो प्रिजर्वेटिव नहीं होगा उसमें कुछ भी। तो वो खुद सोचो आप कि वो हमारे लिए कितना हेल्थ बेनिफिट देने वाला होगा। तो मैं भी ऐसी ही करती हूँ। बातें तो बहुत हो गई है बट मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ बातें करना, शेयर करना। मुझे मतलब कई बोलते हैं कि आप लोग ना आप ज़्यादा बात मत किया करो, थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में, क्योंकि लोग बोर हो जाते हैं। ये भी ज़रूर बताना, आप सच्ची में बोर हो जाते हैं मेरी बातें सुन के। और तो चलिए मैं बताती हूँ आपको मैंने क्या किया था। एक्चुअली मैंने कल रात को मिलाई निकाली थी फ्रिज से, तो उसके बाद मैंने इसमें ये देखो, तो इसमें फुल नाइट मैंने इसमें इसको मिलाई को रखा था। तो आज ये बिल्कुल रेडी हो गया है, ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल रेडी हो गया है आ, मक्खन निकालने के लिए। और थोड़ा बहुत इसमें जो क्वांटिटी क्वांटिटी दूध की आती है ना, तो वो जम जाता है, मतलब दही बन जाता है। तो जब थोड़ा सा ऊपर आ जाता है, ये देख सकते हैं आप, जैसे थोड़ा सा ऊपर आ जाता है और घड़े से छूटना शुरू हो जाता है। यस, ये देखो मेरा मिट्टी का प्यारा सा एक छोटा सा बर्तन। इसमें मैं कभी-कभी दाल भी बनाती हूँ
और कभी-कभी मैं इसमें अपनी दाल को सोक करने के लिए भी रख देती हूँ। और कल रात को मैंने इसमें थोड़े अपने ड्राई फ्रूट भी
सोक करने को रख दिए थे क्योंकि मुझे दाल भी रखनी थी सुबह के लिए। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं मैं एक चीज़ और आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। जो मेरी किचन में नॉन स्टिक कुछ मैंने बर्तन ख़रीदे थे, उसको मैं साइड में करने वाली हूँ कुछ टाइम के बाद। और मैं इस तरह से मिट्टी के बर्तन और कढ़ाई जो है मैंने लोहे की, आयरन की, वो भी यूज़ करनी स्टार्ट कर दी है। और जो एल्यूमिनियम होता है उसको भी मैं अपने किचन से निकालने वाली हूँ और उसकी जगह मैं स्टील यूज़ करने वाली हूँ। तो आप लोग अगर कर सकते हो तो ज़रूर ऐसा करें, क्योंकि हमारे लिए ये सब चीज़ें नॉन स्टिक, एल्यूमिनियम हमारी हेल्थ के लिए सही नहीं है। जो हमारे पुराने तरीके थे ना, हम लोग क्यों भूल रहे हैं उसको, हमें नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि बहुत अच्छे थे हमारे जो पुराने तरीके थे, उसमें लोगों लोगों की हेल्थ आप सोच सकते हो कितनी सही थी। इसीलिए थी क्योंकि वो आ, इस तरह से बर्तन यूज़ करते थे। आपको पता होगा दादा दादी किसी के घर में एक बड़ा सा घड़ा होता था, जैसे मैं पिक साथ में लगा रही हूँ, तो वो लोग उसमें डालते थे फुल नाइट अपना जो दूध है उसको जब वो जम जाता था तो दही के मक्खन निकालने के लिए रेडी हो जाता था। तो फिर वो एक कोई बैठ जाता था बुज़ुर्ग ऐसे ऐसे करके तो मक्खन निकालते थे। और जो मिट्टी का बर्तन होता है, आप लोगों को पता नहीं होगा शायद, तो इसमें हमें अगर हम इसमें पकाते हैं, कुछ चीज़ इसमें स्टोर करते हैं, उसके बाद उसको यूज़ करते हैं। इवन मैं इसमें शिवाय भी आ गया, इवन मैं इसमें दही को भी जमने के लिए रखती हूँ, तो इसकी दही हम यूज़ करते हैं। Vitamin b12 होता है, तो मैं थोड़ी सी हेल्थ कॉन्शियस हूँ। तो चलिए अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है और मैं इससे इसको कैसे करूँगी ये मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। एक तो चीज़ मेरे पास ये है, आप इससे भी कर सकते हो और अदरवाइज़ अपने हाथ बिल्कुल साफ़ करके तो आप इसको हाथ से भी कर सकते हो।
खाली दिए बर्तन
और हाँ, मैं इसी से करती हूँ जो ये वाली चीज़ है। अच्छा, थोड़ी सी शिवाय से भी बात कर लो, है ना? हाँ, करोगे?
हाँ जी।
क्या बोलोगे? नमस्ते, ऐसे बोलो, नमस्ते जी,
नमस्ते जी।
आप कैसे हो सब?
आगे से और सब।
मैं तो बढ़िया हूँ।
मैं तो बढ़िया हूँ।
और मम्मा क्या कर रही है ये देखो।
मामा करी है कर्ड बना रही है।
नो,
मिल्क मम्मा बना रही है।
मम्मा बटर निकालेगी फिर उसका घी बनाएगी।
बना हाँ।
आपको यम्मी लगता है?
हाँ।
नो?
कर्ड तो आपको अच्छी लगती है। अच्छी लगती है ना?
हाँ जी लस्सी भी अच्छी लगती है और वाटर भी अच्छा लगता है।
लस्सी भी अच्छी लगती है। अच्छा तो ये काम मैं करती हूँ जब या तो संडे को और या फिर शाम के टाइम। मैं चूज़ करती हूँ जब शिवाय को होमवर्क मेरा चल रहा होता है शिवाय का तो इसको भी साथ में बिठा के इसको होम होमवर्क भी करवाती हूँ और साथ में ये काम भी करती हूँ, क्योंकि वीक में एक बार ही तो मुझे ये काम करना होता है। और मैं आप लोगों के साथ बातें करके और पाँच पाँच मिनट तो बहुत है, दो तीन मिनट में भी मेरा मक्खन निकल जाएगा। तो आप जैसे देख रहे हैं ना, देखो इसमें पानी भी निकलना स्टार्ट हो गया है। तो अभी मेरे को हार्डली वन मिनट हुआ होगा शायद इसको इस तरह से करते हुए। देख रहे हैं यहाँ पे देखो लस्सी इसकी साइड में निकलनी स्टार्ट हो गई है तो इसका मतलब ये बन गया है। ऐसे मेरे हाथ में आने वाला नहीं है ये। मैं क्या करूँगी इसमें? आइस डालूँगी। तो फ्रिज से आइस निकाल देती हूँ,
नहीं।
क्योंकि शिवा बेटा आइस से ना ये इकट्ठा हो जाएगा मम्मा।
आज मामा फिर मैं वाले आई करूँगा वो।
तो देख सकते हैं आप आइस के साथ मेरा मक्खन कितना जल्दी से इकट्ठा हो गया और एक गोला बन गया उसका। तो ये है मेरा लास्ट वीक का ये वाला मक्खन और इस वीक का ये। तो तीन चार हो जाएँगे, फिर उसके बाद मैं इसका घी बनाऊँगी। और ये भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी कि किस तरह से कैसा घी बना इसका, और बहुत ही सही है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करना और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिए अपना ध्यान और अपने छोटे छोटे बच्चों का भी ध्यान रखिए और अच्छा अच्छा खाइए, हेल्दी खाइए और फिट रहिए और एक्सरसाइज ज़रूर करिए। Bye bye.